हे गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं Mukund Pathak. मैं इस video में आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं organisations of commerce and management के सेकेंड चैप्टर के बारे में गाइस। और इस चैप्टर के अंदर हम केस स्टडीज देखने वाले हैं और इस केस स्टडी के अंदर मैं आपको बताऊंगा गाइस कि इसको किस तरीके से आप समझ सकते हो और किस तरीके से इसके आंसर्स राइट डाउन कर सकते हो। That is, इस पूरे video में मैं आपको केस स्टडी समझाऊंगा और साथ ही साथ उसके आंसर्स भी बताऊंगा ताकि आप अपने एग्जाम्स में मार्क्स को स्कोर कर सको प्रॉपर तरीके से। तो गाइस यहाँ पे जो सेकेंड चैप्टर पे case study, second case study given है वो उसको हम स्टार्ट करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। अगर गाइस video में कोई भी डाउट रहेगा तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली आपको इसका रिप्लाई दूंगा। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। In XYZ Company, ठीक है, तो इसमें तीन कैरेक्टर दिया गया है, Mr. Lele, Mr. Sayyad and Mr. Desai. इन तीनों का Functions of Management क्या होगा गाइस, ये हम इस video में और इस केस स्टडी के अंदर सीखने वाले हैं। तो फर्स्ट वन Mr. Lele, ठीक है, इसको अपॉइंट किया गया है एज अ डायरेक्टर ताकि वो एम्प्लॉयज़ को अपने अंडर काम करवा सके, guidance दे सके और उनको मोटिवेट भी करवा सके, जिसके वजह से वो कंपनी Organization के अंदर अपना बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस दे और कंपनी एंड Organization की गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करे। एंड साथ ही साथ अगर देखा जाएगा तो Mr. Sayyad को भी अपॉइंट किया गया है as a coordinator. Mr. Sayyad क्या करेंगे कि जो एम्प्लॉयज़ है उनके साथ वर्क करेंगे, ठीक है, और उनके साथ कोऑर्डिनेट करते रहेंगे कि कहीं पे कोई प्रॉब्लम ना आ जाए, कोई रिसोर्सेज मिस ना हो जाए, तो उनको प्रॉपर तरीके से उनके साथ कोऑर्डिनेट करके कंपनी एंड Organization की जो गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स है उसको एकम्प्लिशमेंट या अचीवमेंट करने की हेल्प करेंगे। एंड तीसरा जो कैरेक्टर है guys Mr. Desai, Mr. Desai को अपॉइंट किया गया एज अ ऑर्गेनाइजर, ठीक है, ताकि बिजनेस में लगने वाले डिफरेंट टाइप के रिसोर्सेज को वो अरेंजमेंट करेंगे और डे टू डे बेसिस पे या डेली बेसिस पे इसको चेक भी करते रहेंगे कि Organizations में कोई भी रिसोर्सेज कम ना पड़े, राइट। और आपको ये पूरे तीन कैरेक्टर XYZ Company के अंदर गिवन था, इसके अंदर आपको कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उस क्वेश्चंस के आपको आंसर लिखने हैं। तो I hope guys ये जो मैंने केस स्टडी आपको अभी एक्सप्लेन किया था तीनों कैरेक्टर का, ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब यहाँ पे आपका मेन क्वेश्चन स्टार्ट होता है। Mention the name of the employee engage in the following functions. तो फर्स्ट जो Functions है वो है Organizations, सेकेंड है Direction एंड थर्ड वन है Coordinations. तो गाइस ये क्वेश्चन के आंसर आपके माइंड में आ गए होंगे, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। Organizations, Organizations के लिए हमने किसको अपॉइंट किया हुआ है? Mr. Desai is the engage in the organization functions. He is looking after the arrangement of the required resources for the business organization. देखिए गाइस मैंने आंसर कैसे लिखा, जो आपको पैसेज दिया था वही आंसर है आपका, ठीक है, उसमें से वही लाइन आपको क्या करना है, आंसर में लिख देना है। नेक्स्ट, सेकंड क्वेश्चन था कि Direction क्या होता है, ठीक है, या Direction में कौन सा एम्प्लॉई है। तो Direction में Mr. Lele is the engage in the business functions of the directing as he gives instruction to the employee working under him, provide guidance and motivate them for the best performance. And guys third one था Coordination. Coordination के लिए Mr.Sayyad को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। Mr.Sayyad engage in the functions of coordination as he make an effort to harmonize the work done by the employee of different department. तो I hope guys जो मैंने तीनों जो कॉन्सेप्ट, तीनों कैरेक्टर के बेस पे कॉन्सेप्ट मैंने आपको एक्सप्लेन किया था वो यहाँ पे ही आंसर लिखा हुआ है। आंसर पूरा पैसेज में से ही लिखना है आपको। तो ये हो गया आम-, आपका case study complete guys. I hope guys ये Case Study आपको समझ गया होगा कि किस तरीके से आपको उसको समझना है और किस तरीके से आपको उसको अंडरस्टैंड करके आंसर्स भी लिखने हैं।